गुम है किसी के प्यार में का माउजुदा ट्रेक डशको को काफी पसंदा रहा है सो में अब परताप से जुरा ट्रेक खतम हुआ तो वहीं विराट को यहाँ पता चल चुका है कि उसका गोधलिया बेटा वीनू ही उसका और साई का बिचला हुआ बेटा विनायक है विराट साई से इस सचाई को चुपाने के प्लैनिंग तो करता है लेकिन कहीं न कहीं साई को यह संकेत मिल चुका था कि उसका बेटा वीनू अभी जिन्दा है विराट को जैसे ही इसकी भनक लगती है तो वो अनाथाले के वारण से लेकर अस्पिताल के डीन तक सब को यहाँ कहा देता है कि वो साइं और विनायक से जुड़ी कोई भी जानकारी बाहर लीक ना करें लेकिन साइं तो वीनू के जिंदा होने के संभावना होने के बाद वो सच जानने के लिए जमीन से लेकर आस्मान तक एक करते नजर आएगी साइं को जब अनात आसरम और डीन से कोई जानकारी नहीं मिलती है तो अनात आसरम में देरात तक पहुंचती है और जासुसी करने लगती है दरसल आने वाले एपिसोड में साइं धर्शकों को जासुस की भूमी का में नजर आएगी अनात आसरम से नागपुर से गड़ चिरोली जाने वाली बस की दुरकटा में बचे बच्चे की जानकारी पाने के लिए अनात आसरम का डाटा चुरा लेती है अनात आसरम के एक गार्ड को साई पर सक होता है और वो उसे पकड़ लेता है आसरम के लोग विराट को फोन करते हैं और उसे बताते हैं कि साई एनात आसरम का डाटा चुराने की कोशिश करती हुई पकड़ी जा चुकी है साई खुद को बचाने की पूरी कोशिकरती है लेकिन आने वाले एपसोड में ये देखने को मिलेगा कि आखिर साई की तलास खतम होती है या नहीं साथ ही यहाँ भी पता चलेगा कि साई सज्जान पाएगी या नहीं विराट अपने पत का सज्जान करकर साई को सज्जानने से रोपने की पूरी कोशिकरेगा दोस्तों आपको क्या लगता इस बार में हमें कमेंट सेक्षिन में ज़रू बताए और हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे